दोस्तों, बिहार में परीक्षा कब से शुरू होगी उसी संबंधित न्यूज़ है। bihar daroga 2020 pt exam कब तक ली जाएगी, bihar police fireman की एग्जाम कब तक होगी। तो चलिए सबसे पहले न्यूज़ देख लीजिए। यह जो न्यूज़ है प्रभात खबर का है। जून में पटरी पर आएगी पढ़ाई, यानी स्कूल कॉलेज जो खुलेगा उसी संबंधित यह न्यूज़ है। इससे पहले यहाँ पर आप कोरोना से रिलेटेड न्यूज़ देख लीजिए। जब तक स्थिति सामान्य नहीं होता एग्जाम नहीं ली जाएगी। तो स्थिति कब तक सामान्य होगी? तो यहाँ पर जो है पिछले 24 घंटे में एक लाख बीस हज़ार यहाँ पर सैंपल का जांच किया गया है, जिसमें से जो पॉजिटिव यहाँ पर पाया गया है अड़सठ सौ चौरानवे और पॉजिटिव रेट जो अभी है यहाँ से देख लीजिए आप, पिछले महीने 15 अप्रैल को जो पॉजिटिव रेट था सिक्स पॉइंट जीरो सिक्स और यह बढ़कर 30 अप्रैल यानी महीने के लास्ट तक बहुत ज़्यादा यहाँ पर पीक पर चला गया था सोलह पॉइंट वन फाइव और कल का यहाँ पर है 16 मई का है five point seven three. Positive rate में ये है कि 100 व्यक्ति को अगर यहाँ पर कोरोना टेस्ट किया जाता है जिसमें से 5.73 यानी 6 व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। तो यह जो 10% से कम होना चाहिए, 10% से अधिक होने पर बहुत ज़्यादा भयावह स्थिति हो जाता है। तो इस कारण से अप्रैल लास्ट में बहुत ज़्यादा कोरोना पीक पर था। अब यह धीरे धीरे कम हो रहा है और कम होने का एक रीज़न यह भी है कि अभी लॉकडाउन है, इस कारण से भी यहाँ पर कम हो रहा है। तो इस महीने के लास्ट तक लॉकडाउन रहेगा और उम्मीद है कि जून तक सब कुछ सामान्य हो जाएगा। विशेषज्ञों का भी यही अनुमान था कि मई में पूरे कोरोना पीक पर रहेगा, फिर इसके बाद धीरे धीरे स्थिति कम होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर स्थिति सामान्य होने के बाद एक एक करके सभी एग्जाम ले ली जाएगी और अब पॉजिटिव रेट भी यहाँ पर कम हो रहा है, तो इस कारण से यहाँ पर एग्जाम भी एक एक करके शुरू हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर देख लीजिए, जून में पटरी पर आएगी पढ़ाई। यह जो संबंधित न्यूज़ है विश्वविद्यालय और स्कूल कॉलेज से संबंधित है। कोरोना संक्रमण के दूसरे लहर का पीक गुजर जाने से विश्वविद्यालयों में एकेडमिक कैलेंडर को फिर से पटरी पर लाने की उम्मीद बढ़ी है। हालांकि अभी यह उम्मीद धुंधली है, लेकिन पटना विश्वविद्यालय समेत राज्य के सभी अन्य विश्वविद्यालयों को अब लग रहा है कि जून में वे एकेडमिक प्रक्रिया को कुछ रफ्तार दे पाएंगे। और इसके बाद यहाँ पर मई में गर्मी छुट्टी भी दे दिया गया है, तो जून में छुट्टी भी नहीं रहेगा, तो इस कारण से यहाँ पर स्कूल कॉलेज सब कुछ फिर धीरे धीरे खुल जाएगा। और 15 जून को यहाँ पर बिहार बीएड एंट्रेंस टेस्ट का भी exam date रखा गया, 15 जून 2021 को एग्जाम ली जाएगी। लेकिन स्थिति सामान्य होने के बाद ही ली जाएगी। अगर कोरोना का स्थिति सामान्य रहता है, अभी एक महीने है, तो 15 जून तक अगर सामान्य हो जाता है तो 15 जून को ले ली जाएगी, नहीं तो जून लास्ट में एग्जाम ली जा सकती है। अब बात करते हैं bihar daroga 2020 pt exam कब तक ली जाएगी। अभी 2019 वैकेंसी का फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। bpssc के अकॉर्डिंग 2019 वैकेंसी कंप्लीट होने के बाद 2020 की प्रक्रिया शुरू करेंगे। अगस्त 2020 में वैकेंसी दिया गया था और pt exam अभी होना बाकी है। तो 2019 वैकेंसी का फाइनल रिजल्ट मई लास्ट तक दे दी जाएगी। अगर लेट भी होता है तो 15 जून तक हर हाल में रिजल्ट दे दी जाएगी। इसके बाद 2020 की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। तो उम्मीद है कि अगस्त अंतिम सप्ताह में, जुलाई में तो बिल्कुल भी एग्जाम नहीं होगा।
अगस्त अंतिम सप्ताह में एग्जाम लिया जा सकता है। अगर अगस्त में नहीं लिया जाता है तो सितंबर 2021 में हर हाल में ले ली जाएगी, इससे अधिक लेट नहीं होगा। और एक और रीज़न है कि अक्टूबर से यहाँ पर त्यौहार भी शुरू हो रहा है, दुर्गा पूजा फिर दिवाली है, तो अक्टूबर फर्स्ट वीक में दुर्गा पूजा है, तो इससे पहले एग्जाम ले ली जाएगी। फिर अगर लेट किया जाता है तो दुर्गा पूजा का फिर सब कुछ छुट्टी एक तरह से रहता है, फिर दिवाली छठ, इस तरह से त्यौहार ही त्यौहार है, तो इस कारण से बहुत ज़्यादा लेट भी नहीं किया जाएगा। सितंबर तक रखिए कि आप एग्जाम ले ली जाएगी। और आपको दरोगा एग्जाम का अच्छे से तैयारी भी कर लेना है। करेंट अफेयर्स आप 2020 का भी तैयारी कर लीजिए। इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर एग्जाम में 2019 का भी करेंट अफेयर्स पूछा गया था, तो अगस्त 2020 में वैकेंसी दिया गया, तो उससे छः महीना पहले यानी आप शुरू 2020 से लेकर अभी तक का करेंट अफेयर्स कंप्लीट कर लीजिए। कुछ क्वेश्चन 2020 से भी पूछा जा सकता है। और दरोगा एग्जाम में करेंट अफेयर्स 30 क्वेश्चन पूछा जाता है। 2019 pt exam में एक शिफ्ट में बत्तीस क्वेश्चन पूछा गया था, दूसरे शिफ्ट में उनतीस क्वेश्चन करेंट अफेयर्स से पूछा गया था। तो इस बार भी तीस प्लस क्वेश्चन करेंट अफेयर्स से पूछा जाएगा, तो इसलिए अच्छे तरीके से करेंट अफेयर्स का तैयारी कर लीजिए। 2020 का भी आपको देखकर जाना है। और bihar police fireman exam की बात करें तो सीएसबीसी के पास अभी एक ही एग्जाम लिखित परीक्षा लेना बाकी है और यहाँ पर जैसे ही स्थिति सामान्य होता है तुरंत एग्जाम ले ली जाएगी और दो तीन और वैकेंसी भी आने वाली है, तो इस कारण से फायरमैन एग्जाम में देरी नहीं किया जाएगा। पहले यह exam date निर्धारित था छः जून 2021 को, तो अब इसे स्थगित कर दिया गया है। तो यह एग्जाम जो है जुलाई अंतिम सप्ताह में, अगर जुलाई अंतिम सप्ताह में नहीं लिया जाता है तो अगस्त 2021 में हर हाल में ले ली जाएगी।